Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. Actually ये जो वीडियो ना मैं मॉर्निंग में ही बनाने वाला था, लेकिन मुझे थोड़ा सा अभी ना वायरल फीवर की वजह से थोड़ा वीकनेस आया, लेकिन स्टिल काफ़ी सारे स्टूडेंट्स मुझे मैसेज कर रहे थे कि सर प्लीज़ बनाओ, प्लीज़ बनाओ। तो फिर मैं, मैंने कहा चलो यहाँ पे बनाते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या है ना, IBPS आपको पता है कि जो टीसीएस कंडक्ट करता है एग्ज़ाम या IBPS एग्ज़ाम कंडक्ट करता है ना, वो पूरे साल में बहुत सारे एग्ज़ाम्स कंडक्ट करता है, कम से कम 2000 के आसपास एग्ज़ाम होंगे। और अगर आप सेंटर पे वहाँ पर जाएंगे तो हर दिन 3 4 5 6 6 एग्ज़ाम हर दिन होते हैं। तो उनका जो क्या कहते हैं कि स्केड्यूल जो है ना वो काफ़ी बिजी है। इसीलिए क्या होता है ना, ये टेंटेटिवली ये बुक कर देते हैं, करेक्ट। जैसे NHB ने ना पहले 3 अक्टूबर बुक किया था, फिर बाद में अभी वो आगे लेके आ गए, फिर वो बाद में करेंगे, फिर ये करेंगे। तो देखो ये क्या है ना, आप इस चक्कर में ज़्यादा नहीं पड़ना है कि अभी मैंने देखा कि लोग ना कुछ लोग सैडिस्टिक टाइप के होते हैं। इसका मतलब है ना दूसरों को तकलीफ देना या दूसरे का गलत आया उससे उनको बहुत मज़ा आता। तो यहाँ पे भी मैंने एक एक्सपेरिमेंट करके देखा कि मैंने वो एक मैसेज लिखा वहाँ पर और मैंने कहा कि ये डेट चेंज करने का एक वीडियो बनाना है, तो बनाऊँ कि ना बनाऊँ। पता है बहुत सारे लोगों ने ना कहा। मैंने कहा देखो, मैंने मैं आपको बार बार भी कहता हूँ कि मैं एक साइकोलॉजिस्ट हूँ, तो ये जो सारी चीज़ें हैं ना, ये स्टडी करना it is very interesting कि लोगों को पता है दूसरों को तकलीफ देना या दो लोगों को दो दो एग्ज़ाम नहीं देना चाहिए, इससे फिर हमारा चांस बढ़ेगा, उनका सिलेक्शन बढ़ेगा। ऐसे मतलब बहुत वियर्ड टाइप के लोग हैं, करेक्ट। और ये ज़िंदगी में कभी आगे जाते नहीं है, करेक्ट। तो इसलिए आपको टेंशन नहीं लेना है। और ये उसी दिन मुझे पता था कि इसमें कुछ ना कुछ तो होने वाला है, और मैं भी मेरे साइड से मेरे जितने कॉन्टैक्ट्स है आपको सबको पता है, मैं उससे भी ट्राई कर रहा हूँ। और ये वीडियो भी मुझे मॉर्निंग में बना था, लेकिन मैं अभी बना रहा हूँ क्योंकि आपको पता है कि NABARD का जो फेज़ 1 है, IFSCA का फेज़ 1 तो 1 सितंबर को आ रहा है, करेक्ट, 1 सितंबर को। तो और यहाँ पे SEBI का जो फेज़ 2 है और NHB का जो एक ही एग्जाम होता है वो 31 अगस्त को आ रहे हैं। तो यानी कि ऐसे कैसे होगा ना, मान लीजिए आपको पता है हमारे यहाँ पे बहुत सारे राइट्स हैं, करेक्ट, बहुत सारे राइट्स है। और यहाँ पर मान लीजिए अगर मैं फॉर्म भरता हूँ कंडक्ट, अगर मान लीजिए दो दो एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी है, तो भले हम समझ में आएगा कि भाई लोगों को पता नहीं है, ये बोलेगा मुझे पता नहीं उसकी एग्जाम कभी, अभी एक ही एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी है, स्टूडेंट भी सेम है, उनके पास सारा भी डेटाबेस है, तो कम से कम वो एक दो आगे पीछे कर सकते हैं और मुझे लगता है वो करेंगे, ठीक, मुझे लगता है वो करेंगे। तो ये रिक्वेस्ट है IBPS को, NABARD को, IFSCA है, SEBI है, NHB, इसीलिए इसीलिए कोई भी एग्जाम का डेट जो होता है ना वह टेंटेटिव होता है, टेंटेटिव होता है वो। कभी भी आप सुन लीजिए, कोई कभी लाइफ में कुछ भी चीज़ फाइनल नहीं होती कि भाई पत्थर पे लकीर पे लिख दिया कि अभी बदलेगा नहीं, इट इज़ टेंटेटिव. आगे कुछ होगा, इमरजेंसी होगी, कोरोना आ जाएगा, एग्जाम क्लैश हो जाएंगी, तो आगे पीछे हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए एज अ स्टूडेंट आपको क्या करना है, जैसे अभी इसके बारे में ना, इसके बारे में मुझे 500 स्टूडेंट ने मैसेज किया, करेक्ट। तो मैंने इनिशियली रिप्लाई किया सबको, फिर बाद में मैंने एक स्टैंडर्ड रिप्लाई करके सबको भेज दिया कि मैंने कहा कि भाई आप दोनों की एग्जाम की तैयारी करें, करेक्ट, दोनों की तैयारी चालू रखें, और फिर ऑन द स्पॉट अगर चेंज नहीं होगा तो क्या है, दोनों में से एक देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप कंप्लीटली छोड़ देते हैं, अभी देखो कुछ लोग ऐसे होते हैं, मान लीजिए कि जो अभी IFSCA के तो हो गया एप्लीकेशन, NABARD का क्या करेंगे लोग, बोलेंगे यार एक दिन में कैसे दूंगा, भरूंगा ही नहीं, और बाद में चेंज हो गया तो वो फिर ऐसा बोलेंगे यार ये तो मैंने अपॉर्चुनिटी अच्छी गवा दी। ऐसा नहीं करना है। देखो मैंने बहुत बार लिखा भी है और बहुत बार मैं बोलता हूँ कि लोगों को डिसीजन मेकिंग नहीं आ रहा है, ये ना किसी को पूछने की ज़रूरत नहीं भाई, आपको पता होना चाहिए क्या करना, करेक्ट। और यहाँ पे आपको आवाज़ रेज करना है, जहाँ पे है फाइनेंस मिनिस्टर है, होम मिनिस्टर है, पीएमए है, पीएमओ है, वहाँ पे टैग करके लिखना है। ये जो ये जो वीडियो है उसी डायरेक्शन में, ठीक है। तो चलो वीडियो स्टार्ट कर। अभी ये देखो, ये सुबह मैसेज किया था मैंने, आज देखा ही नहीं था, मैं आज काफ़ी मेडिकेशन के बाद चार पाँच घंटे सो रहा था। तो ये देखिए, ये मैंने जैसे देखा, जैसे मैंने रिप्लाई किया, अभी आधे घंटे के अंदर मैं वीडियो बना रहा हूँ। यहाँ पे देखो, मैं आपको ये बोल रहा हूँ, जैसे sir please make video regarding the clash of date too, there are some ridiculous students who don't want us to give the both the exams and they think their chances will increase. भाई ये तो सबसे, मतलब क्या बोलते हैं, मैं तो इसको घटिया ही बोलूँगा, सबसे घटिया सोच है ये, करेक्ट है। दुनिया में इतनी लाखों की कंपटीशन है और फिर वो सोचेंगे भाई ये दस बीस लोग नहीं भरेंगे ना तो मेरी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी। भाई स्टैटिस्टिकल तो बढ़ जाएगी, लेकिन भाई आपका सिलेक्शन कहीं नहीं होने वाला, ऐसा अगर आप सोचेंगे तो। प्लीज़ डोंट वेट. मैंने कहा था वहाँ पर कि थाउजेंड रिएक्शन, करेक्ट, मैंने वहाँ पे लिखा था, मैं मुझे पता था कब वीडियो बना रहा है, मैं पूरा वेट नहीं कर रहा था यहाँ पर। And you should support us, already vacancies are low. देखो बहुत वैकेंसीज कम है और अगर हमारा चांस जाता है तो बहुत बड़ा नुकसान होगा। यहाँ पे देखो एक सौ पंद्रह लोग बोल रहे हैं कि वीडियो मत बनाइए, एक सौ वन नाइन्टी एट लोग बोल रहे हैं भाई वीडियो मत बनाइए, करेक्ट। और मैंने उसी दिन लिखा था, जैसे हुआ ना मैंने वहाँ का, do you think that IFSCA will change the date, बहुत सारे लोगों ने कहा IFSCA चेंज करेगा और वही होने वाला, ठीक है, क्योंकि IFSCA ने पहले ही अपना जो एप्लीकेशन का डेट है वो बहुत बार आगे पोस्टपोन किया है, चेंज किया है और वो अभी भी करेंगे, करेक्ट, अभी भी करेंगे, आपको बिल्कुल भी टेंशन यहाँ पे नहीं लेना है। लेकिन यहाँ से ना आप, आप यहाँ से एक बात समझ लीजिए, देखो हमें ये सारी चीज़ें करनी है, हमें सारी चीज़ें पढ़ाई विढ़ाई ये सारी करनी है, लेकिन लाइफ में आप एक, मैं उसके ऊपर ना अलग से वीडियो बना, बनाने वाला हूँ कि आप किस भी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं किसी को नहीं बताना है, करेक्ट। आप RBI का प्रिपरेशन कर रहे हैं, NABARD कर रहे हैं, SEBI कर रहे हैं, किसी को नहीं बताना है, बस घर पे वो भी हमारे जो ब्लड रिलेटिव उनको बताना है, फ्रेंड्स को भी नहीं बताना है। और उसका रीज़न क्या मैं आगे बोलता हूँ, क्योंकि दुनिया में ऐसे लोग हैं, करेक्ट। और लोग बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं कि अगर आप बताएंगे ना तो वो आपको बॉस को जाके पीछे से बताएंगे कि ये, ये प्रिपरेशन कर रहा है, इसको आप कहीं ट्रांसफ़र कर दो या आप इसको कुछ परेशान कर दो, ऐसे लोग हैं यहाँ पर, करेक्ट। मैं यहाँ पे इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैं लोगों की साइकोलॉजी और ये बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ। कुछ लोग आप में से बहुत नए या फिर भोले होंगे, करेक्ट। आपको यहाँ पर कोई हेल्प नहीं करने वाला, कोई हेल्प नहीं करने वाला। आपको लाइफ में रियल हेल्प कौन करता है? सिर्फ आपके ब्लड रिलेटिव करते हैं। और मेरे जैसे बाकी भी लोग हैं, ये भी, हम भी ये प्रोफेशनल हैं, करेक्ट। ऐसा भी नहीं कि भाई यहाँ पे बहुत सोशल वर्क चल रहा है, मैं क्लियर कट यहाँ पे बोलता हूँ, क्योंकि ये कोई छुपाने वाली बात नहीं कि मुझे लोगों का बहुत भला करना है, ऐसा नहीं है। ये this is a kind of a professional relation, correct. और ये यूट्यूब है, सारे YouTuber, all YouTubers are businessman, please try to understand this. और ये अंडरस्टैंड इसलिए ज़रूरी कि फिर आप किसी के आगे पीछे नहीं भागेंगे कि भाई मुझे मदद करो, मुझे मदद करो। लोग मदद करेंगे लेकिन उसके बदले वो कुछ ना कुछ लेंगे, करेक्ट। सिर्फ आपके ब्लड रिलेटिव्स, फ्रेंड्स भी नहीं, कोई नहीं, सिर्फ ब्लड रिलेटिव्स, वो भी वेरी क्लोज, उनको ही आपके बारे में हम क्या बोलते हैं, सेल्फलेस जो है वो हेल्प करेंगे, करेक्ट। अदरवाइज ये ऐसे लोग हैं लाइफ में, ये ऐसे लोग हैं, ये ऐसे लोग हैं, करेक्ट। तो इसलिए ये मैसेज में, ये वीडियो में मैं दो बात आ, मतलब बताना चाहता था। एक तो ये जो सारी ऑर्गेनाइजेशन है वो भी ये आ, उनके पास भी ये वीडियो जाए कि भाई स्टूडेंट्स एक, और मैं कहता हूँ कि अगर ऐसा बार बार होने लगा तो कोर्ट में केस करना चाहिए, क्योंकि क्या है, ये आपका राइट है। आप ऐसा नहीं कह रहे हो कि भाई मुझे नौकरी दे दो, ये राइट है कि भाई, और कम से कम कुछ स्टूडेंट ऐसे बोल रहे हैं कि भाई अगर पॉसिबल ही नहीं है, आपके पास सारा डेटा है, सारा डेटा है, तो एक एग्जाम मेरा सुबह रखो एक शाम रखो, हम उतना मैनेज करेंगे। बच्चे इतना भी करने को तैयार है, करेक्ट, इतना भी करने को तैयार है, इतनी मेहनत करने को तैयार है कुछ कुछ बच्चे कि थर्टी फर्स्ट अगस्त को दो एग्जाम देंगे सुबह शाम, और फर्स्ट को भी दो एग्जाम देंगे सुबह शाम, इतना लोग करने को तैयार। लेकिन एक ही शिफ्ट में मत रखिए, क्योंकि IBPS के पास सारा डेटा है स्टूडेंट्स का, किसने क्या क्या फॉर्म भरा है, करेक्ट। तो ये बात याद रखनी है। और जहाँ जहाँ पॉसिबल है वहाँ वहाँ या आप वीडियो भेजो, या फिर Twitter पे इधर उधर जिनको टैग करना है वो टैग करो, क्योंकि आप जॉब नहीं मांग रहे फ्री का, आप जब बोल रहे कि भाई मुझे एग्जाम देने का मौका दो, करेक्ट, ये सिर्फ मौके के बारे में, right to appear the examination, ठीक है। और मुझे लगता है इसके ऊपर थोड़ा आगे जाके हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जाके जो फंडामेंटल राइट है वो भी ये होना चाहिए कि, कि right to appear the examination, यानी कि अगर मैं तीन एग्जाम के फॉर्म भरता हूँ तो सामने वाली ऑर्गेनाइजेशंस ये इंश्योर करे कि वो एग्जाम तीनों एक ही दिन ना आए, करेक्ट। अभी आ गई ना एग्जामिनेशन, ठीक है, और वो भी थर्टी फर्स्ट अगस्त ना एक सितंबर, यानी कि चार चार एग्जाम आ गई दो दिन, मतलब दो दिन में, आज और कल, कैसे करेंगे बच्चे ये? और उनको सब पता है कि कौन सा एग्जाम कब है, ठीक है। तो ये सारे ऑर्गेनाइजेशन को ये अपील है कि प्लीज़ स्टूडेंट्स को अपीयर करने का मौका दीजिए, और आप भी ये जो ऐसे लोग हैं सोसाइटी में, वो आप उनसे दूर रहिए, बिल्कुल भी किसी को मत बताइए आपके फ्यूचर के प्लान्स क्या। ऑफिस में तो बिल्कुल बताना नहीं, ऑफिस में जो रिलेशन है वो तो बिल्कुल आर्टिफिशियल के डबल आर्टिफिशियल निगेटिव टाइप के रिलेशन है वो, ठीक है। अभी आप नए नए हो तो आपको पता नहीं होगा, मैं तो ऐसे काफ़ी सारे कंसल्टेशन आते हैं सर ऑफिस में लोग ऐसे करते हैं, मैं मेरी अगेंस्ट साजिश करते हैं, मेरा ब्रांच मैनेजर ऐसा है, मेरा वो है, क्योंकि आसपास के लोग ही बताएंगे। और ऑफिस में जाने के बाद किसी को भी आपके बारे में कुछ भी नहीं बताना है, वो सारी जो बातें मैं आपको वो बताऊँगा अलग वीडियो में। यहाँ पर आप ये याद रखिए कि किसी को भी नहीं बताना है, उससे आप प्रॉब्लम में भी आ सकते हैं। ये मैं क्यों बता रहा हूँ यहाँ पर, क्योंकि लोग पीछे जाके कुछ भी काम ये करते हैं, जिसको हम बोलते हैं उंगली करना, वैसा ही, ठीक है। तो पढ़ाई करते रहिए, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। सारे जो फॉर्म है वो भरिए। अभी कुछ लोग, चार पांच लोगों ने मैसेज किया कि सर NABARD का फॉर्म भरूँ कि नहीं भरूँ, क्योंकि अगर दे ही नहीं सकता तो क्यों भरूँ, और अगर आप नहीं भरेंगे ना एग्जाम बाद में चेंज होगी तो, और वो होने ही वाली है, तो आपका चांस चला जाएगा। ऐसा, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। बस इस वीडियो में यही बताना था मुझे, ठीक है। अभी मुझे बहुत पसीना आने लगा, आप दिखा नहीं सकता मैं आपको, क्योंकि जब आपको पता है जो गोलियां लेते हैं उसके बाद वो पूरा टेम्परेचर हो जाने के बाद पूरा पसीना आता है, ठीक है। तो ये है, आपको ये वीडियो स्प्रेड करना है, ठीक है, स्प्रेड करना है और, और जहाँ जहाँ पॉसिबल है टैग करना है, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है यहाँ पे, ठीक है। आपकी पढ़ाई है, एग्जाम है आ-, आगे बहुत सारी, तो उस पर फोकस करना है। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.